नमस्कार, गायत्री ज्योतिष केंद्र की ओर से दी जाने वाली एस्ट्रो इन्फॉर्मेशन ज्योतिष जानकारी में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की जानकारी काफ़ी महत्वपूर्ण है। आज हम आपको बताएँगे कि 2019 में आपकी राशि के अनुसार आपके कौन-कौन से मंथ शुभ रहेंगे और कौन-कौन से मंथ अशुभ रहेंगे। आगे स्क्रीन पे आपको पूरी इसकी अपडेट मिल जाएगी, तो आप ध्यानपूर्वक स्क्रीन पे देखिए। हम आपको सिर्फ इस स्क्रीन पे यह बताएँगे कि आपके कौन-कौन से माह अशुभ हैं, उन माह की ही डिटेल आपको स्क्रीन पे देखने को मिलेगी। और हम आपको यह भी बताएँगे कि आपको उन माहों में जो अशुभ माह है किस देवता का स्मरण करना चाहिए, जिससे कि आपको उस माह में होने वाली तकलीफें, कष्टों से मुक्ति मिल सके और आपके वो माह आपके लिए अन्य माहों की तरह शुभ व्यतीत हो सके। वीडियो शुरू करने से पहले हम धरती के सबसे शक्तिशाली व अमर माने जाने वाले देवता श्री बजरंग बली हनुमान जी का स्मरण करते हैं व उनसे प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोगों का नव वर्ष 2019 चमत्कारिक रहे और आप लोगों के जीवन में ढेर सारी खुशियों की सौगात लेके यह वर्ष आए। यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो आप इसे लाइक व शेयर जरूर करें व चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन का बटन आप जरूर दबाएं। तो बात करते हैं पहली राशि मेष राशि की। मेष राशि के लिए 2019 के फरवरी, मार्च, अगस्त व अक्टूबर माह बहुत ही कमज़ोर व अशुभ माह है। तो इन्होंने अपनी राशि के सबसे पावरफुल देवता श्री बजरंगबली हनुमान व श्री गणेश देवता की पूजा व प्रार्थना करनी चाहिए, जिससे कि यह माह भी इनके लिए शुभ माह व्यतीत हो जावे। वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों के लिए 2019 के जनवरी, मार्च व जुलाई माह बहुत ही कमज़ोर व अशुभ माह है। तो इन्हें अपनी राशि के सबसे पावरफुल देवता शुक्र देवता व माता लक्ष्मी का ध्यान करना चाहिए, जिससे कि अन्य माहों की तरह यह माह भी इनके लिए शुभ होवे। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए 2019 के फरवरी, जून और दिसंबर माह बहुत ही कमज़ोर व अशुभ माह है। तो इन राशि वालों ने भी अपने राशि के सबसे पावरफुल देवता बुध देवता व भगवान श्री विष्णु देवता का ध्यान करना चाहिए, प्रार्थना करनी चाहिए, पूजा करनी चाहिए, जिससे कि यह माह भी इनके लिए शुभ माह सिद्ध हो जाए। कर्क राशि, कर्क राशि वालों के लिए 2019 के जनवरी, मई, जुलाई और नवंबर माह काफ़ी कमज़ोर अशुभ मास हैं। तो इन्हें भी अपने राशि के सबसे पावरफुल देवता चंद्र ग्रह, चंद्र देवता वह माता रानी माँ पार्वती का ध्यान करना चाहिए, जिससे कि अन्य माहों की तरह यह माह भी इनके लिए शुभ साबित सिद्ध हो जाए। राशि के लिए मार्च, मई, जून, अक्टूबर व दिसंबर मास काफ़ी कमज़ोर व अशुभ मास है। तो इन्हें भी अपने राशि के सबसे पावरफुल देवता सूर्य देवता का ध्यान करना चाहिए। इसके अलावा भगवान शिव शंकर की पूजा प्रार्थना करनी चाहिए, जिससे कि इनके लिए भी यह अशुभ मास शुभ मास में बदल जाए और इनके सभी के सभी कार्य बने। कन्या राशि कन्या राशि के लिए 2019 के मार्च, सितंबर व नवंबर मास काफ़ी कमज़ोर व अशुभ मास है, तो इन्हें भी अपनी राशि के सबसे पावरफुल देवता बुध देवता व भगवान श्री विष्णु देवता का ध्यान, पूजा, प्रार्थना करनी चाहिए, जिससे कि यह अशुभ माह भी इनके शुभ माह में तब्दील हो जाए और इन्हें काफ़ी अच्छा शुभ फल प्राप्त होवे। तुला राशि तुला राशि के लिए 2019 में फरवरी और अक्टूबर मास ही सिर्फ अशुभ मास हैं, तो इन्हें भी इन दो मासों में अपनी राशि के सबसे पावरफुल देवता शुक्र देवता व माता लक्ष्मी का ध्यान, पूजा, प्रार्थना करनी चाहिए, जिससे कि यह दो अशुभ मास भी इनके लिए अन्य शुभ मासों की तरह शुभ फलदायी रहे व इनके सभी कार्य इन दो मासों में बने। वृश्चिक राशि वृश्चिक राशि के लिए भी 2019 के जनवरी, जुलाई व सितंबर मास अशुभ मास हैं व कमज़ोर मास हैं, तो इन्हें भी अपनी राशि के सबसे पावरफुल शक्तिशाली देवता श्री बजरंगबली हनुमान जी व श्री गणेश जी, गणेश देवता का ध्यान, पूजा, प्रार्थना करनी चाहिए, जिससे कि इनके यह अशुभ मास भी शुभ मास में तब्दील हो जाए और इन तीन मासों में अपना श्रेष्ठ फल वृश्चिक राशि के जातकों को प्रदान करे व इन जातकों के सभी कार्य इन मासों में बने। अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के लिए 2019 के जून और नवंबर मास ही अशुभ मास है, तो इन्होंने भी इन दो मासों में अपनी राशि के सबसे पावरफुल देवता गुरु देवता, बृहस्पति देवता व भगवान विष्णु व ब्रह्मदेव का भी यह ध्यान, पूजा, प्रार्थना कर सकते हैं, जिससे कि इनके भी यह दो अशुभ मास अन्य शुभ मासों में तब्दील हो जाए और अपना श्रेष्ठ फल इनको प्राप्त होवे। मकर राशि मकर राशि वालों के लिए 2019 के जुलाई व अगस्त माह काफ़ी अशुभ व कमज़ोर फल देने वाले हैं, तो इनके लिए भी वही बात कि इन्होंने भी अपनी राशि के सबसे पावरफुल देवता शनि देवता व यम या रुद्र यानी भगवान शिव देव, भगवान शिव शंकर का ध्यान, पूजा, प्रार्थना करनी चाहिए, जिससे कि यह दो माह भी इनके लिए शुभ माह साबित होए और किसी भी अशुभ फल से इनका बचाव हो सके। और ध्यान देने वाली बात यह है कि मकर राशि में शनि की साढ़े साती भी है, तो खास तौर पे इन्हें शनि देव का ध्यान, भगवान शिव शंकर का ध्यान अवश्य ही करना चाहिए पूर्ण वर्ष भर।
कुंभ राशि के लिए 2019 की जून व जुलाई माह काफ़ी अशुभ व कमज़ोर माह है। तो इन दो माहों में भी इन्होंने भी अपने राशि के सबसे पावरफुल देवता शनि देवता व भगवान शिव शंकर का ध्यान, पूजा, प्रार्थना करनी चाहिए, जिससे कि यह दो माह भी इनके लिए काफ़ी शुभ माह साबित हुए। और इसके अलावा इन दो माहों में इन्हें किसी भी प्रकार की कोई बड़ी परेशानी ना आए और इनके बड़े से बड़े कार्य भी इन दो भगवान, इन दो पावरफुल देवताओं की आराधना से इनके संभव हो सके। मीन राशि मीन राशि वालों के लिए 2019 के मार्च व अप्रैल महीने ही अशुभ रहने वाले हैं। तो इन्हें भी इन दो माहों में अपनी राशि के सबसे पावरफुल देवता, गुरु देवता, बृहस्पति देवता व भगवान ब्रह्म व शिव देवता का ध्यान करना चाहिए, जिससे कि यह दो माह भी इनके शुभ माहों में तब्दील हो जाए और बहुत ही शुभ फल इन्हें प्राप्त हो। तो ये था 2019 के 12 मंथों में 12 राशियों के अनुसार अशुभ अनलक्की मंथों का अपडेट। तो मित्रों, सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण बात यह है कि इन्हीं जो बारह राशियों के जो अशुभ अनलक्की मंथ दिए हैं, उनसे जो नौवां मंथ होगा, जैसे हम आपको बता देते हैं जनवरी से जैसे नौवां मंथ सितंबर है, इसी तरीके से उनसे जो नौवां मंथ जो रहेगा वही उन राशि वालों का लक्की मंथ रहेगा। उस मंथ में सारे कार्य उनके बनेंगे, यानी कि किसी भी प्रकार के शुभ कार्य को करने के लिए वह मंथ सबसे उपयुक्त है और ऑटोमेटिकली वह मंथ शुभ ही सिद्ध आप लोगों के लिए रहेगा। सामान्य एडिटिंग के साथ मैं यह प्रोग्राम आप लोगों के लिए लेके आया। मित्रों, यदि आपको यह अच्छा लगे तो आप मुझे कमेंट तो ज़रूर करिए और मैं पहले ही बता चुका हूँ, like, share, subscribe, bell icon आप चाहें तो ज़रूर कर सकते हैं। तो मित्रों, ऐसे ही अच्छी अच्छे वीडियो, राशि संबंधित जानकारी और ज्योतिष संबंधित समस्त जानकारी के साथ 2019 में मैं आप लोगों के बीच बना रहूँगा। तो 2019 की आप सभी लोगों को अग्रिम ढेर सारी शुभकामनाएँ। आप सभी देखने वाले लोगों के लिए नव वर्ष बहुत ही चमत्कारी, खुशियों भरा रहे और आपकी हर मनोकामना इस वर्ष में पूर्ण अवश्य हो। भगवान श्री राम, भगवान शिव शंकर और कलयुग के सबसे शक्तिशाली व अमर देवता भगवान श्री बजरंगबली हनुमान जी आप सभी लोगों की मनोकामनाएँ पूर्ण करें।